लोग जब बेहुदा बर्ताव करते हैं, उन्हें लगता है कि उन पर कोई भूत आ गया था, इसलिए वो कभी सुधरते नहीं। सबसे पहली चीज जो आपको करनी है, आपको नहीं पता कि यह अहंकार है कहाँ, पर यह अपना काम कर जाता है, है ना? अगर आपने यह समझ लिया तो परेशानी के पल कम हो जाएँगे। अपने आप, आपको कुछ नहीं करना है।
मैं पूछना चाहती हूँ कि अहंकार से कोई कैसे निपट सकता है, खास तौर से पश्चिमी दुनिया के लोग।
Somebody else's or yours?
किसी और का अहंकार या आपका?
हम्म?
Somebody else's or yours?
किसी और का या हमारा भी?
मेरा और दूसरों का।
Oh, in a moment we can handle it.
ओह, हम एक पल में उससे निपट सकते हैं। अगर आप मुझे दिखा दें कि वो कहाँ है तो मैं उसे अभी निपटा दूँगा।
If you just show me where it is, I'll just shoot it right away. Where is it?
कहाँ है वो?
हमारे व्यवहार में।
How do you know it's there?
आपको कैसे पता कि अहंकार है?
मुझे नहीं पता।
Maybe you're just nasty.
शायद आप खुद ही दुष्ट हो।
No. See, it's like this.
देखिए, ये कुछ ऐसा है, जब भी आप अच्छा व्यवहार करते हैं, आपका नाम क्या है?
Whenever you behave in a pleasant manner, what's your name?
हम्म?
Huh? Balyan? Bayan? Okay. Whenever you behave in a pleasant manner, you're Bayan.
जब भी आप अच्छा व्यवहार करते हैं तो आप बयान होते हैं। जब भी आप बुरा व्यवहार करते हैं
Whenever you behave in an unpleasant manner,
तो वो मिस्टर अहंकार होता है।
you're Mr. Ego.
ये खुद को जिंदगी भर धोखा देने का एक पक्का तरीका है।
It's a sure way to deceive yourself for the rest of your life.
आपको बस ये समझना है, ईशा योग यही है।
You just have to see, this is Isha Yoga.
आपको बस ये समझना है, अगर आप अच्छा व्यवहार करते हैं वजह आप हैं, अगर आप बुरा व्यवहार करते हैं वजह आप हैं।
You just have to see, pleasant it's you. If you're unpleasant, it's you. If you see this, you wouldn't like the unpleasant part of who you are, you'll deal with it.
अगर आप ये समझ गए तो आपको अपना बुरा हिस्सा पसंद नहीं आएगा, आप उसे संभाल लेंगे।
There's nothing to deal with.
निपटाने के लिए कुछ है ही नहीं।
Are you unpleasant right now?
क्या अभी आप नाखुश हैं? नहीं, आपको ऐसे ही बने रहना है बस।
No, you just have to stay like that, that's all.
इसके लिए कुछ नहीं करना पड़ता।
It doesn't take anything, it just takes clean breathing, that's all, to be pleasant.
खुश रहने के लिए बस अच्छे से सांस लेना काफी है। क्या खुश होने के लिए किसी और चीज की जरूरत पड़ती है?
Does it take some other commodity to become pleasant? No, no, just oxygen, that's all.
नहीं नहीं नहीं, बस ऑक्सीजन, बस इतना बहुत है।
Only when oxygen is scarce, you could become, body can become unpleasant.
ऑक्सीजन की कमी होने पर ही आपका शरीर एक परेशानी बन सकता है, वरना आप यहाँ बैठे खुशी खुशी मर भी सकते हैं, है ना?
Otherwise, you can sit here and die pleasantly, you know? Really.
वाकई मुझे बताइए, खुश होने के लिए आपको और क्या चाहिए?
Tell me what other ingredient you need to be pleasant? Nothing.
कुछ नहीं। नहीं, बात बस ये है कि आपको लगता है कि कोई और चीज है जो आपको नाखुश बनाती है, जैसे अहंकार।
No, it is only because you think there is some other entity which makes you unpleasant, like ego.
ये तो वही बात हुई कि मेरे अंदर भूत घुस गया है।
It is just like saying I'm possessed.
लोग जब बेहुदा बर्ताव करते हैं तो सोचते हैं कि उनमें कोई भूत घुस गया है।
Whenever people behave in unreasonable ways, they think spirits have taken on, taken over.
नहीं, वो ये नहीं देखना चाहते कि वो बेहुदा इंसान है,
No, they don't want to see that they're unreasonable people. That's why they never get well.
इसलिए वो कभी ठीक नहीं हो पाते, इसलिए वो कभी सुधरते नहीं।
That's why they never get straightened out. The first step that you need to see is this.
सबसे पहले आपको ये देखना होगा कि अगर मेरा व्यवहार अच्छा है तो वजह मैं हूँ, अगर मेरा व्यवहार बुरा है तो वजह मैं हूँ, अगर मैं शानदार हूँ तो वजह मैं हूँ, अगर मैं भयानक हूँ तो वजह मैं हूँ।
If I'm pleasant, it's me. If I'm unpleasant, it's me. If I'm wonderful, it's me. If I'm horrible, it's me. If you see this, you will stamp out the horror quite efficiently.
अगर आप ये समझ गए तो आप बहुत ही अच्छे से अपनी परेशानियों को दूर कर लेंगे।
You can't stay with it for too long.
आप उन्हें ज्यादा दिन रहने नहीं देंगे, क्योंकि फिलहाल एक अहंकार नाम का भूत है।
Because it is another spirit called ego.
ये अहंकार नाम का जो भूत है, इसलिए ये बिना रुके चलता रहता है, चलता रहता है।
It's an elf called ego. Goes on and on and on, endlessly.
देखिए, ये बहुत बढ़िया चाल है।
See, it's a very good trick.
आपने अहंकार के बारे में सवाल पूछा, मैंने पूछा ये कहाँ है, आप बोली मुझे नहीं पता।
You asked a question about ego. Now I ask you, where is it? You say, I don't know.
ये कितनी बढ़िया चाल है।
It's a damn good trick. You don't know where it is, but it acts up all the time, isn't it?
आपको पता नहीं है कि अहंकार है कहाँ, पर यह अपना काम कर जाता है, है ना?
It's a trick. There is no ego, there is just you.
तो ये एक चाल है, कोई अहंकार नहीं है, ये बस आप हैं, कभी खुशनुमा, कभी नाखुश, कभी सुंदर, कभी भयानक।
Sometimes pleasant, sometimes unpleasant, sometimes beautiful, sometimes horrible.
अगर आप ये समझ गए तो परेशानी के पल कम हो जाएंगे अपने आप।
If you see this, the moments of horror will go down by itself.
आपको कुछ नहीं करना है, आपको कुछ भी नहीं करना है।
You don't have to do anything. You just don't have to do anything. If you see it's me who is being horrible, it will start going down.
अगर आप समझ गए कि ये मैं हूं जो खराब बर्ताव कर रहा हूं, तो वो कम होने लगेगा।
You think I'm horrible because of my ego, or you think because of somebody, it'll never ever go down.
अगर आप सोचेंगे कि आप अपने अहंकार की वजह से ऐसे हैं या किसी दूसरे की वजह से ऐसे हैं, तो वो कभी भी कम नहीं होगा।
You will remain horror the rest of your life.
आप जिंदगी भर एक परेशानी बने रहेंगे
Or maybe beyond. And maybe beyond, you know.
और शायद उसके बाद भी शायद आपको नर्क में नौकरी मिल जाए।
You find employment in hell.
देखिए, भयानक होने के बारे में ये एक बढ़िया बात है।
That's one, see, that is one good thing about being horrible. If you torture yourself efficiently and everybody around you, they may give you employment in hell.
अगर आप खुद को और आसपास के लोगों को अच्छे से यातनाएं देते हैं तो वो आपको नरक में नौकरी दे सकते हैं। स्वर्ग में कोई रोजगार नहीं होता, क्योंकि वहां करने को कुछ नहीं है।
In heaven, there is no employment because there's nothing to do.
वो मुझे नर्क में नौकरी के लिए नहीं चुनेंगे।
They won't choose me for employment in hell. I really have to get hard with people, maybe then they will, but
मुझे लोगों के साथ वाकई कठोर होना पड़ेगा, शायद तब वो मुझे चुन लेंगे। लेकिन आपको नौकरी मिल जाएगी।
you'll find employment.
अगर आपने ये अहंकार के बहाने से खुद को धोखा देना बंद नहीं किया तो नर्क में बेरोजगार रहना बेहतर है, मैं आपको बता रहा हूं।
If you don't stop deceiving yourself with your ego business, it's better to be unemployed in hell, I'm telling you. Hmm? Everybody will be good if you're unemployed in hell, isn't it?
अगर आप नर्क में बेरोजगार रहे तो सबका भला होगा, है ना?
So please, uh, don't start practicing here for employment in hell.
तो नर्क में नौकरी पाने के लिए यहां प्रैक्टिस मत शुरू कीजिए। यहां कड़वाहट की प्रैक्टिस शुरू मत कीजिए, क्योंकि आप सोचते हैं कि आप भविष्य में नौकरी के लिए प्रैक्टिस कर रहे हैं।
Don't start practicing unpleasantness here because you think you're practicing for employment in future.
हम्म? आइए कम से कम मरने के बाद छुट्टी मनाते हैं।
After death at least, let's have a vacation.
अभी बहुत काम है।
A lot of work right now.
जिन लोगों के पास अभी कोई काम नहीं है या जो लोग अभी कुछ भी सार्थक नहीं करना चाहते, वो मरने के बाद नौकरी की तलाश कर रहे हैं।
People who are have nothing to do right now, or people who are refusing to do anything worthwhile right now are seeking employment after death.
नहीं नहीं, आपको जो कुछ भी करना है अभी कीजिए।
No, no, do everything that you have to do now. After death, let's have a vacation.
आइए मरने के बाद छुट्टी मनाएंगे। हम्म? आपको इतना खुश और इतना नकारा होना चाहिए कि कोई आपको वहां नौकरी ना दे पाए।
You must be so pleasant and useless that nobody should give you a job out there.